Fatality का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। वैसे तो Fatality का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो कोई भी मुसीबत होती है, कोई विपत्ति होती है तो उसको भी Fatality कहा जाता है। इसके अलावा मृत्यु या जनहानि को भी Fatality कहते हैं और किसी भी दुर्घटना में या किसी भी ओकेजन में जितनी मौतें होती हैं यानी कि मरने वालों की संख्या को भी Fatality कहा जाता है। यानी कि Fatality refers to the occurrence of death specially as a result of an accident, disaster और वायलेंस। यानी कि किसी भी डिज़ास्टर में, किसी भी वायलेंस में या एक्सीडेंट में कितने लोगों की मृत्यु होती है या मृत्यु की जो संख्या होती है उसको Fatality कहा जाता है। It is often used in context involving serious incidents and tragedies. यानी कि जो भी सीरियस इंसिडेंट्स या ट्रेजिडीज़ होती हैं उसमें जो मृत्यु होती है या जनहानि होती है तो उसको Fatality कहा जाता है। जैसे कि आप ये कहें कि इस सड़क दुर्घटना में कई मौतें हुई तो आप कह सकते हैं many fatalities occurred in this accident. या अगर आप ये कहना चाहें कि तूफान के दौरान कोई जनहानि नहीं हुई तो आप कह सकते हैं there was no fatality during the storm. या अगर आप ये कहना चाहें कि विमान दुर्घटना में सभी यात्रियों को मृत्यु का सामना करना पड़ा तो आप कह सकते हैं all passengers faced fatalities in the plane crash.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।